एक ऐसा नैचुरल इंग्रीडियन्ट जो की आपके स्किन और आपके हेर दौनों के लिए बहुत जादा पावरफुल है यानि जिस तरह से आपके स्किन चमक उटेगी उसी तरह से आपके बाल इससे चमक उटेंगे यानि आपके स्किन और बाल दौनों को हेल्दी करने वाला बाल स्मूथ रहते हैं, सिल्की रहते हैं, इचिंग की प्रॉब्लम नहीं होती है, हेर ग्रोध फास्ट होती है इसी तरह से अगर हम अमारी स्किन की बात करें तो स्कीन पर ग्लो आता है, दाग धब्बे हैं जूरियां, फाइन लैंस, ये सारी चली जाती है अमेजिंग इंग्रीडियंट कौन सा है, चलिए जल्दी से मैं आपको बताती हूँ, यहां पर आप देख रहे हैं, यह है मेरा प्यारा सा अलोविरा प्लांट, जो कि मैं घर पे ही ग्रो करती हूँ, आप लोगों को भी बोलूँगी कि एक प्लांट जरूर जरूर अपने घर अपने जरूर इंग्रीडियंट यह आप जरूर इसे ग्रो करिये, आप लोग मार्केट से लिया यह बहुत ही जल्दी अभी तो बारिश का मौसम है बहुत जल्दी ग्रो हो जाएगा, यहां पर आपको क्या करना है टू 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 थी लीव्स ले लेनी है और इसके बाद मे आप लोग क्या करेंगे आपको करना है इसको जल है उसे सेपरेट करके और आप लोग इसे रख सकते हैं स्टोर करके फ्रिज में ठीके जो कि मैं आपको पहले प्रोसीजर बताया तो सारा जल मैंने निकाल के ग्राइंडर में डाल के और फिर इसको स्टोर करके रख लिया थ सिंपल सन इसका जेल ले लेना है, बेवाद सकारील, अपने सकल्पीं पेसा सक्कारी में लगा है और स्कल्प ले लेना है,जेल लेते रही है। तो एक ही बार में इचिंग की प्रॉब्लम भी चली जाएगी इसकिन की बात करें तो इसकिन में इतना जादा ग्लो आता है आपको ओवर नाइट रात भर इसको अलविरा को अपने पूरे फेस पर लगा कर सो जाना है मौर्णिंग में आप फेस वाश कर लीजी सिफ पानी से आप लोग खुद देखेंगे 7 डेज अगर आप लोग यह चैलेंज लेकर करोगे सीरियसली आपके स्किन बहुत-बहुत हैल्दी हो जाएगी और स्कीन में एक अलग ही ग्लो आएगा सिर्फ एक सिंगल चीज आपको न तो कोई ताम जहम करना ए ना ही कोई बात सिंपल सा लीफ लेमी है और बालों के लिए भी यूज कर लेंज तो पुराने से ताग दबब्वी इस से चले जाते है इसके साथ में ही आप स्किन को वीकली पैमपर जरूर करें जिस तरह से मैं करती हूँ आगे मैं आपको पूरा बताऊंगी किस तरह से मैं फेशिल करती हूँ घर पर ही तो यहाँ पर न्यूड का आप लोग देख रहे हैं यह है फेशिल किट जो की है जो की है 30 मिनट DIY मेक ओवर फेशिल किट जी हाँ सिर्फ 30 मिनट आपको देने हैं और आपका जो फेशिल है न वो बिल्कुल सलून जैसा फेशिल होगा यहाँ तक कि उससे भी अच्छा हो सकता है अगर आप बहुत ही अच्छे तरीके से करेंगे यहाँ पर आप देख सकते है ब्रेंड जो है न्यूड का है न्यूड के काफी सारे प्रोड़क्त मैंने आपके साथ शेयर किया है और काफी अच्छा यह ब्रेंड है तो अभी इनों ने फेशिल किट निकाला है न्यूली लॉंच प्रोड़क्त है और काफी जादा मुझे पसंद आया और मेरे पास जो है वो है डायमंड ग्लो ठीके यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं डायमंड ग्लो यह फेशिल किट है सो मैं अभी पूरा फेशिल करने वाली हूँ अभी मैरा हलका फुल का मैकप है जो कि मैं रिमूव करने वाली हूँ फेश को वाश करके उसके बाद मैं मैं जो फेशिल है वो करने वाली हूँ सो इसके बारे में थोड़ा सा आपको मैं अच्छे से पूरा पता देती हूँ ठीक है देखते हैं इसके बारे में वन-बाइ-वन कितने सारे इसके लिखने भी लिखना है तो आपको उसके अकलडिंंग ही इसको वतिस्को करुदा तो गरती हमते हैं कि इन के उपर कैसा ग्लो आता है ठीक है और यह मुझे इतना अच्छा लगाना पाउच कि हम लोग कहीं बाहर भी जारें ट्रेवलिंग में जा रहे हैं या कई शादी में बाहर जाना है हमें है तो आप लोग यह साथ में ले जा सकते हो जरूर नहीं आपके वास टाइम नहीं यहां पर इस तरह का पैकेट आपको मिलता है यहां आपको सारे देखे पीछे स्टैप लिखे वे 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 स्टैप लिखे आपको स्वेस करें लिखा हुआ है। फेस स्क्रब एत रखा है जो की 5 मिंट्स करना है। जो की 10 मिंट्स करना है। स्टेप फॉर्थ जो है वह आपको फेस मास्क रहेगा दस मिनट लगा के चोड़ना है स्टेप फाइफ में आपको फेस सिरम है और इसके बाद में लास्ट हम लोग संस्क्रीन लगाएंगे स्टेप सिक्स में ओके सो वन बाई वन यह मैंने किया भी है सो मैं आपको अब बताती हूँ कि इसके क्या गुड़नेस है और क्या क्या करने से आपको क्या होगा ठीक है चलिए स्टार्ट कर लेते हैं यहाँ पर सबसे पहला मैं ले रही हूँ क्लिंजिंग मिल्क स्टैप 1 फाइफ मिनिट में इसको करूंगी एससा आपको पुरी क्लिंजिंग को जो बहने है और जो बी डर्ट स्टैप में ठीक हो जाता एप इस तो बी आप्सस जायवी स्कीन कें काफी ज्यादा सबाद में फेसगा बइस इसके बाद मैं लगाने के बाद इसको आंच मिनिट करने के लिव ठैट करेंग में और डड़िक्यन है वो सारी हर जाती है थार पॉइंट पे हम हमाइगे तो मसाज की जिसे हम 10 मिंट के लिए करेंगे इसमे आप सारे जो मसाज के हैना इस्टेप वोटी ने साथ में इसको आपको पूरा कम से किये करना है थाइप के आपकी बर्लिड सर्कूलेशन इंपूर होत तो दस मिनट लगा कर छोड़ देंगे यहाँ पर मैन लग लिया है और टैंट के लिए मैं से छोड़ाइब गज़ूद दस मिनट के बाद में यह आपकी स्कीन को काफी टाइट करता है और काफी सादा इच्छी लगती है और डीपली क्लीन भी करता है इसके लाद में फि्फ अपकी स्किन के अंधर और इसकिन को बनाता है नेक्स आप लोग आते हैं लास्ट संस्क्रीन पर तो यहां मैं अट शनी स्क्रीन लगा लिया है स्टेफ 5 में बिकॉस संकी यूवी रेस से हमें इसकिन को प्रोटक्त करना है यहां पर आपने देखा अच्छे से मैं आपको एक्स्प्लेइन किया है आप लोग इससे पूरे फेशिल किट को लेना चाहते हैं बहुत एफोर्डेबल रेट में है लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है आप लोग लिंक पे क्लिक करके अपने लिए भी और्डर कर सकते हैं यह वीडियो आपके लिए हल्फुल रही हो तो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिएगा चली मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई